तीन राज्यों की पंद्रह राज्यसभा सीटों के लिए वोटिंग जारी है, लेकिन सबसे कड़ा मुकाबला यूपी की दसवीं सीट के लिए है। इस बीच खबर आ रही है कि अपना दल कमोरावादी अध्यक्ष pallavi patel और सपा प्रमुख akhilesh yadav के बीच में तीखी बहस हुई है। Rajyasabhachunao akhilesh yadav के लिए मुश्किलों से भरा है, क्योंकि पहले पार्टी से मुख्य सचेतक मनोज पांडे ने इस्तीफा दे दिया और उसके बाद अब pallavi patel से उनकी बहस हो गई है। बता दें कि पहले pallavi patel ने डिनर डिप्लोमेसी का हिस्सा नहीं बनी और अखिलेश से अब उनकी तीखी बहस हुई है। सूत्रों के अनुसार पिछली नाराजगी पर बातचीत में बहस हुई। akhilesh yadav ने गुस्से में pallavi patel से कहा कि वोट नहीं चाहिए। बता दें कि pallavi patel ने अब तक वोट नहीं डाला और थोड़ी ही देर में मतदान के लिए विधानसभा पहुंच सकती हैं। pallavi patel पहले से ही akhilesh yadav से नाराज चल रही हैं। अपना दल कमोरावादी ने पहले ही साफ कर दिया था कि उनके विधायक Rajyasabhachunao में समाजवादी पार्टी के कैंडिडेट्स को वोट नहीं देंगे। दरअसल Rajyasabhachunao में akhilesh yadav द्वारा जया बच्चन और आलोक रंजन को उम्मीदवार बनाने को लेकर पूरा मामला देखने को मिला था। वहीं बता दें कि पल्लवी इस बात से नाराज हो गई थी। उनका कहना है कि akhilesh yadav ने पी डी ए के नारे के विपरीत उम्मीदवार उतारे हैं, इसी तरह की वजह से वो समाजवादी पार्टी के पक्ष में वोट नहीं डालेंगी। बता दें कि pallavi patel की नाराजगी से akhilesh yadav को Rajyasabhachunao में तो झटका लग ही रहा है, इसका असर लोकसभा चुनाव में भी देखा जा सकता है। pallavi patel की नाराजगी से समाजवादी पार्टी के पूर्वांचल में नुकसान हो सकता है। दरअसल अपना दल कमोरावादी को पूर्वांचल में अपना दल सोनेलाल से अलग राय रखने वाला वर्ग pallavi patel से जुड़ा है। pallavi patel की नाराजगी से पिछड़ा वर्ग और कमेरा वर्ग सपा से नाराज हो सकता है। बता दें कि pallavi patel अपना दल की उपाध्यक्ष है। pallavi patel का ससुराल कौशाम्बी है, जहां की सिराथू विधानसभा सीट से विधायक है। पिछड़ों की राजनीति करने वाली pallavi patel ने साल दो हज़ार बाईस में हुए यूपी विधानसभा चुनाव में डिप्टी सी एम और बीजेपी में पिछड़ा वर्ग का चेहरा केशव प्रसाद मौर्य को सिराथू सीट पर हराया था और ऐसे में pallavi patel एक बड़ा चेहरा बनकर भी उभरी थी। लेकिन इस बीच akhilesh yadav से उनकी बहस को लेकर अब मामला गर्माता हुआ नजर आ रहा है और कहा जा रहा है कि pallavi patel अब सपा के नेताओं को यहां पर वोट नहीं करने वाली है।